नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamtatiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamta's way में। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में दिवाली की पूजा विधि भी साथ में आप लोग देखते चलिए और आप लोगों के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं दिवाली को लेकर कि जैसे कि हम व्रत रखकर पूजा करें, दिवाली के दिन लहसुन प्याज का प्रयोग कर सकते हैं भोजन में, लहसुन प्याज खाकर शाम को पूजा कर सकते हैं और पाँच दिन पीरियड का हुआ है तो पूजा करें ना करें, खोइछा भरे या ना भरे, प्रसाद कब उठाएं, अखंड दीपक जलाना जरूरी है और यम के दीपक को भी लेकर आप लोगों के महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूजा कब करें, गर्भवती महिलाएं क्या यम का दीपक निकाल सकती हैं और गुरुवार का जैसे दिन पड़ा है दिवाली के दिन, तो क्या उस दिन हम पोछा झाड़ू अपने घर में मतलब मिट्टी गोबर से लीप सकते हैं। बहुत सारे इसी प्रकार के आप सभी के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। सभी प्रश्नों के उत्तर आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो आप लोग ध्यान से सभी बातें सुन लीजिएगा, समझ लीजिएगा, क्योंकि मुझे भी देखिए समय नहीं मिल पा रहा है दिवाली को लेकर कि आप लोगों के सभी प्रश्नों के और कमेंट्स का मैं रिप्लाई दूंगी, तो माफ़ कीजिएगा। तो इसमें पूजा विधि भी पहला वीडियो तो डाल चुकी हूँ, दूसरे वीडियो में आप लोग देख रहे होंगे पूजा विधि का भी वीडियो चल रहा है, देखते चलिए। कलश स्थापित कर रही हूँ और सभी प्रश्नों के उत्तर भी साथ में आपको देते चल रही हूँ। और आप लोगों ने पूछा है दीदी आप हर साल नया लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति नहीं लेते हैं क्या? तो आपको बता दूं कि जी नहीं, एक मंदिर में दो तीन गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखते हैं। मैं तो चांदी का मतलब अभी बाद में बनवा ली हूँ। ऐसे इस घर में जैसे ही नया आई थी उसी समय ये मेरे हस्बैंड मार्बल की मूर्ति लेकर आ गए थे मंदिर में, मतलब सुंदर लगने के लिए। बहुत बड़ी तो नहीं है, ठीक ही है, तो मैं रखी हूँ गणेश जी को और चांदी का मैं पूजा पाठ के लिए रखी हूँ, तो उन्हीं को उतार कर पूजा पाठ कर लेती हूँ। हर साल मैं मूर्ति नहीं खरीदती हूँ क्योंकि विसर्जन का फिर हमें टेंशन रहता है, कहाँ विसर्जित करें, क्या करें, नहीं करें, हर जगह सुविधा भी नहीं रहता जल का, तो इसलिए नहीं रखती हूँ। और आप लोगों को भी यही समझाती हूँ कि एक बार अगर पीतल की चांदी की आप लोग मूर्ति ले लेते हैं तो हर साल आपको मूर्ति खरीदने की जरूरत नहीं है और विसर्जन विधि भी करने की जरूरत नहीं है। मूर्ति का विसर्जन हमें करने की कोई आवश्यकता नहीं है, तो इसीलिए मैं नहीं खरीदती। आप लोगों का ये भी कमेंट्स था कि दीदी आप पुरानी मूर्ति से करती, तो जी नहीं, मेरे पास चांदी के हैं इसलिए मैं नहीं खरीदती हूँ। आप लोग भी अपना देख लीजिएगा। चलिए अब आगे आप लोगों का जो प्रश्न है वो बता दूं कि क्या हमें दिवाली की पूजा व्रत रख कर करनी चाहिए या बिन व्रत रखे करनी चाहिए। तो आपको बता दूं जी, दिवाली की पूजा मैं बाकी लोगों का तो नहीं जानती, लेकिन हमारे घर में व्रत रखकर दिवाली की पूजा हम लोग नहीं कर, करते हैं, खा पी कर करते हैं। शाम को केवल स्नान करके नया वस्त्र पहन लेते हैं, मतलब साफ सुथरा होनी चाहिए, कोरा का जरूरत नहीं है। और वही पहनकर और बैठकर हम अच्छे से श्रृंगार करके पैरों महावर वगैरह लगाकर और लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करते हैं। विधि विधान से शाम को हमें पूजा करनी है। पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है वो भी आगे वीडियो में मैं बता दूंगी। ऐसे पहला वीडियो पूरा डिटेल में डालकर छोटा सा ही वीडियो डाली हूँ आप लोगों के लिए, समझा चुकी हूँ, आप लोग उस वीडियो को चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। अगली चीज क्या है कि आप लोग पूछें क्या दिवाली के दिन जो भोजन बनाएंगे उसमें लहसुन प्याज का प्रयोग कर सकते हैं? तो जी, दिवाली तक जिनके यहाँ छठ पूजा होता है वो या नहीं भी होता है तो दिवाली तक जैसे छठ पूजा वाले घर में लहसुन प्याज खा सकते हैं। उसके अगले दिन से हम लहसुन प्याज का त्याग कर देते हैं क्योंकि छठ पूजा एकदम नज़दीक रहता है। तो दिवाली के दिन लोग तरह तरह के पकवान बनाते हैं, डिशेज बनाते हैं, लहसुन प्याज की पकौड़ी, चकौड़ी, कढ़ी, चावल, खीर, पूड़ी, बहुत सारी चीजें बनती हैं, तो उसमें लहसुन प्याज आप लोग डाल सकते हैं। बाकी आप अपने घर का भी नियम देख लीजिएगा, हर घर के नियम अलग होते हैं, ठीक है। और पूजा विधि भी आप लोग देखते चलिए, मैं तो ऐसे डिटेल में नहीं बता पाऊंगी क्योंकि आप लोगों का प्रश्न पढ़ना है। दूसरा आप लोगों का प्रश्न है दीदी, आ, कुछ लोग बोले हैं जैसे कि दो चार आदमी कि लक्ष्मी जी को खोइछा नहीं देते हैं क्योंकि उन्हें हम विदा नहीं करते हैं, तो खोइछा डाले या नहीं। तो देखिए, आपको मन हो तो डालिए, मन हो तो ना डालें, टोटल आपकी इच्छा के ऊपर छोड़ देती हूँ। लेकिन हम लोग कभी भी किसी भी देवी की पूजा करते हैं तो हम लोग वही कुल्हड़ वाला जो होता है ना मिट्टी का, दिवाली में उनका प्रसाद वगैरह उसी में भरकर माता के पास रखते हैं या किसी कपड़े में भी रख सकते हैं। मैक्सिमम मतलब कुल्हड़ में ही रखते हैं। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि हम माता को विदा कर रहे हैं। जैसे हम संकटा माता की पूजा करते हैं तो सात महिलाओं का खोइछा भरते हैं, तो इसका मतलब का या ऐसा थोड़ी है कि हम उनको विदा करते हैं। खोइछा भरना शुभ होता है इसलिए हम लोग भरते हैं, आप लोग अपना देख लीजिएगा। अगला आप लोगों का प्रश्न है कि दीदी अखंड दीपक क्या प्रज्वलित करना जरूरी है? तो जी, कलश रखना जितना अनिवार्य है दिवाली के पूजा में उतना ही जरूरी है अखंड ज्योति जलाना। कलश के ऊपर जो दी, दिया है आप मिट्टी का भी ले सकते हैं, पीतल का भी ले सकते हैं। मिट्टी की चीजों का अधिक प्रयोग करें दिवाली में, और आप चाहे तो पीतल का अखंड दीपक भी ले सकते हैं, लेकिन उसको पूरी रात हमें जलानी है। आप लोग जैसे बीच बीच में तेल भरते रहिएगा, बिल्कुल मत मतलब ध्यान से निकलने दीजिएगा, तो ये सब कार्य करेंगे। आप लोग पूछे इस धनिया का क्या करेंगे दीदी, हल्दी का क्या करेंगे दिवाली के पूजा के बाद, तो ये सभी चीजें हम इस्तेमाल करेंगे अपने रसोई घर में, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। ये भी क्लियर हो गया।
अगला आप लोगों का प्रश्न है कि खोइछा में जो प्रसाद भरेंगे उसका क्या करेंगे? तो आपको बता दूं कि खोइछा का जो प्रसाद भरेंगे वो सब जितनी भी दिवाली में चढ़ी हुई चीजें रहती हैं वो सब हम लोग खाते हैं। अगर खोइछा का प्रसाद अगर कोई आपके आसपास लड़की है कुंवारी तो उसको भी दे सकते हैं, कोई नहीं है तो आप लोग भी खा सकते हैं। सारी बातें एकदम ध्यान से समझते चलिएगा। सोची कि ये वीडियो डालना बहुत जरूरी है। बहुत सारे लोगों का एक ही प्रश्न आया था कि व्रत रखकर पूजा करें कि ना करें। अगला आप लोगों का प्रश्न है, दीदी गुरुवार का दिन पड़ रहा है दिवाली के दिन 31 अक्टूबर को, तो क्या उस दिन अपने घर में दिवाली है तो पोछा मार सकते हैं? झाड़ू तो लगेगा ही, पोछा लगा सकते हैं, गोबर मिट्टी से घर लीप सकते हैं। तो आपको बता दूं कि देखिए ऐसे गुरुवार के दिन तो गोबर मिट्टी से नहीं लिपनी चाहिए, आप केवल मिट्टी से पानी डालकर लीप सकते हैं, गोबर ना डालें। और दिवाली के दिन आप लोग पोछा लगा सकते हैं, क्योंकि वार से बड़ा त्योहार हो जाता है, दिवाली का दिन है और फिर हम पोछा ना लगाएं, मिट्टी वाले घर को लीपे ना, दरवाजे को धोएं ना जल से पानी से, तो फिर दिवाली का फायदा क्या होगा। तो इसलिए लक्ष्मी जी के स्वागत के लिए सभी कार्य हमें गुरुवार भी पड़ा है तो हमें करनी है। ये क्लियर हो गया। और अखंड ज्योति भी आपको जलानी ये भी बता दी। अब चलिए आगे आप लोगों का प्रश्न है कि दीदी नारियल का क्या करेंगे? जो भी हम पूजा में, देखिए इधर मैं खोइछा भर के दिखा रही हूँ, इस प्रकार के कुल्हड़ में भी आप लोग भर सकते हैं। ये दिवाली की चीजें आप खरीदने जाएंगे ना सामग्री, वहां मिल जाती हैं बहुत आसानी से, तो इसी में भरना ज्यादा शुभ होता है, देख लीजिएगा। और नारियल का क्या करें, तो नारियल का देखिए पूजा पाठ करके और वो नारियल हम प्रसाद के रूप में ग्रहण करते हैं पूरे सब परिवार। और जो भी चीजें आप चौकी पर चढ़ाते हैं दिवाली के दिन, जो भी मतलब फल फ्रूट मिठाई, वो चीजें हमें उस दिन नहीं उतारनी है, मतलब खानी नहीं है, प्रसाद भी नहीं बांटनी है। तो इसलिए थोड़ा सा लिमिट में हर चीज चढ़ाएं। साइड में जो चीजें आप लोग रखे हैं वो सब चीजें आप लोग प्रसाद के रूप में वितरण कर सकते हैं, घर परिवार के लोगों को दे सकते हैं और खा सकते हैं। किंतु आप लोग ध्यान रखिएगा कि आप लोग चौकी पर चढ़ी हुई चीजें दिवाली के दिन ना उठाएं। ये भी क्लियर कर दी। अब चलिए अगला आप लोगों का प्रश्न है कि दीदी जैसे हमारा 5 दिन हुआ है तो क्या दिवाली की पूजा कर सकते हैं? पीरियड का 5 दिन हुआ है तो आपको बता दूं अगर उससे कम है तब तो पति से करवा लीजिए, जितना उनसे होता है उतना ही करवाइएगा। मैं हमेशा आपको समझाती हूँ, बहुत ज़्यादा पति को और हस्बैंड को परेशान करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हर आदमी को इतने अच्छे तरीके से जैसे महिलाएं करती हैं उस विधि से नहीं आता। और कुछ लोग हैं कि महिलाओं से भी अच्छे तरीके से पूजा पाठ कर लेते हैं। तो आप देख लीजिए आपके पति किस प्रकार से करने के लायक है, कितना कर सकते हैं, उतना ही करवाइएगा। ज़्यादा ये नहीं किए तो वो नहीं किए तो आपको नहीं आता है, ये सब बोलनी नहीं है और ज़्यादा परेशान नहीं होनी है। केवल जो भी फल मिठाई लाएंगे माता के सामने रख कर प्रणाम करके घंटी बजाकर शंखनाद कर देंगे, दीपक प्रज्वलित कर देंगे, उतना ही में आपका दिवाली पूजा हो जाएगा। ठीक है, भगवान सब जानते हैं, यथाशक्ति तथा भक्ति, तो इसलिए ज्यादा परेशान ना करें। अगर आपका पांच दिन हो गया है तो देखिए पांचवें दिन देवियों की पूजा हम कर सकते हैं, लेकिन अगर पूरी तरीके से ठीक हो गई हैं तो आप लोग गणेश जी की भी पूजा और बाकी देवी देवताओं का कर सकती हैं, क्योंकि अच्छा नहीं लगता ऐसे में अगर घर में पूजा पाठ फिर हम ना कर पाए तो, तो आप लोग कर सकती हैं। और अपने ऊपर गंगा जल का छिड़काव जरूर कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप लोग कीजिएगा, ठीक है। तो ये भी बता दी यम का दीपक का, तो देखिए कुछ लोग तो धनतेरस के दिन ही निकाल लिए हैं यम का दीपक, लेकिन हम लोग जैसे हमारे बिहार यूपी में आज के दिन नरक चतुर्दशी के दिन दिवाली से लक्ष्मी माता को बुलाने से पहले आज के दिन तीस तारीख को आज हम लोग निकालेंगे यम का दीपक, रात्रि में निकालेंगे। और अगर आप लोग मान लीजिए कि बहुत दूर जाने लायक नहीं है तो ठीक है, अपने घर के पुरुष को भी आप लोग दे सकती हैं, पूरे घर में दिखाने की जरूरत नहीं है, वहीं ले जाकर भी जला सकते हैं या घर से जलाकर भी ले जा सकते हैं। तो आप लोग देख लीजिएगा। और ले जाकर बिल्कुल साधारण विधि से मैं यम का दीपक निकाल कर दिखाई हूँ, जो कि एक बच्चा भी कर सकता है, उस प्रकार से आप लोग जला लीजिएगा, बहुत अधिक तामझाम में ना पड़े, ठीक है। और जिस विधि से आपके घर में होता है वो पहले सामने रखिएगा। ये हो गया। उसके बाद से हम क्या करेंगे कि यम का दीपक थोड़ा घर से दूरी पर ले जाकर आप लोग रख दीजिएगा और उस दीपक को फिर उठाकर नहीं लानी है, वहीं छोड़ देनी है। अगर आप जंगल झाड़ में कहीं रख देते हैं तो खेत खलिहान में जो लोग लेकर आते हैं वो अपना देख लेंगे, लेकिन हम लोग यम का दीपक घर में लेकर नहीं आते हैं। तो आज के दिन सभी कार्य हो जाने के बाद सभी लोग स्थिर हो जाएंगे, खा पी लेंगे, आप अपना कार्य वगैरह निपटा लीजिएगा। तो अंतिम कार्य आपका आज का यही रहेगा, आप लोग नोट करके रख लीजिएगा। कुछ बहनें जो हैं भूल जाती हैं और कहती हैं दीदी भूल गई तो ध्यान से निकल गया तो ऐसे हो गया, तो भूलिएगा मत, तो भूलने से काम नहीं चलेगा, ध्यान रखनी पड़ेगी। अगला आप लोगों का प्रश्न है कि गर्भवती महिलाएं क्या यम का दीपक निकाल सकती हैं? तो जी नहीं, गर्भवती महिलाएं यम का दीपक नहीं निकालती हैं। आपको यम का दीपक नहीं निकालनी है, कोई निकालने वाला है तो निकलवाइए, नहीं निकालने वाला है तो आप रहने दीजिए। यम का दीपक ऐसे प्रेगनेंसी में निकालने की जरूरत नहीं है। और जो लोग भी निकालने जाएंगे पीछे मुड़कर मत देखिएगा। मैं यूट्यूब पर आई, चार साल से मैं यूट्यूब पर हूँ और ये चीज मैं बहुत पहले ही बता चुकी हूँ, फिर भी कुछ बहनें लिखती हैं कि दीदी मैं भूल जाती हूँ फिर देख लेती हूँ। जी मत देखिएगा, एक बार दीपक रख दिए फिर हमें पलट कर पीछे मुड़कर नहीं देखनी है, आंख बंद करके वहां से चले आइए, ये नियम है इसका, ठीक है। अभी तो बहुत सारे लोग बताने लगे, तो इसलिए आपको सोची कि समझा दूं, आप लोग भूले नहीं। और दिवाली के दिन ध्यान रखिएगा कि कहीं जले कटे ना, थोड़ा कम ही काम कीजिएगा। आप लोग बहुत सारी चीजें बाद में जैसे व्रत बीत जाता है आप लोग लिखने लगती हैं दीदी दुपट्टा जल गया तो लक्ष्मी जी का दीपक गिर गया तो मूर्ति में थोड़ा सा जल गया तो माता के चुनरी में लग गया, तो प्लीज हाथ जोड़कर आप लोगों से रिक्वेस्ट है, धीरे करें लेकिन धैर्य के साथ, शांति के साथ कार्य करें, घबरा कर मत कीजिएगा। देर से ही कार्य होगा लेकिन सही से होगा। तो एकदम ध्यान से दीपक बाती रूम में, कमरे में, बाहर, अंदर जहां भी रखती हैं सावधानी हटी दुर्घटना घटी, आप लोग को मालूम है ना, सावधानी के साथ, क्योंकि जितना ही सुंदर ये त्योहार है उतना ही रिस्की भी है। हर जगह दिया बाती पर्दा वगैरह बचा कर देख कर तब आपको रखनी है, ये भी मैं आपको अलर्ट कर दी। बहुत सारी इस जैसे नई लड़कियां हैं, अभी जस्ट न्यूली मैरिड हैं, बहुत सारी चीज़ें उनको मालूम नहीं है, इसलिए समझाना चाहती हूँ। और जो लोग मैच्योर्ड हैं तो उनका तो बात ही अलग है, वो तो बहुत कुछ जानते हैं। सारी बातें क्लियर हो गई। तो इस विधि से हम जो है आप लोगों के जितने प्रश्न थे वो भी मैं बता दी। और दिवाली के दिन ध्यान में रखते हुए सभी कार्य आप लोग कीजिएगा, कोई भी कार्य देखिएगा आपके द्वारा गलती ना हो। अगले दिन हम विसर्जन करेंगे, तो विसर्जन के लिए मैं अलग से वीडियो डालूंगी, आप लोग देख लीजिएगा कौन सी चीजें रखनी है, कौन सी चीजें हमें विसर्जित करनी है, ध्यान पूर्वक देख लीजिएगा। लेकिन लहसुन प्याज का भोजन वगैरह आप दिवाली के दिन बनाकर खा सकते हैं, नॉनवेज वगैरह ना खाएं। अब चलिए आगे जान लेते हैं पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है दिवाली के दिन।
दिवाली पूजा का शुभ मुहूर्त है 31 अक्टूबर दिन गुरुवार को हम लक्ष्मी जी की पूजा करेंगे। शाम को छः बजकर छब्बीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर बत्तीस मिनट पर आप लोग पूजा कर सकती हैं शाम को। कुछ लोग रात्रि में भी करते हैं, तो आपको बता दूं रात्रि का शुभ मुहूर्त है ग्यारह बजकर चालीस मिनट से लेकर और देर रात बारह बजकर इकतीस मिनट तक आप लोग दिवाली के दिन लक्ष्मी जी की पूजा कर सकते।
और दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आता है तो चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक छोटी सी लाइक से हमें बहुत अधिक हिम्मत और प्रेरणा मिलती है, तो ज़रूर कर दीजिएगा। और लक्ष्मी जी का चढ़ा हुआ पैसा आप लोग अपने तिजोरी में रख लीजिएगा। ये वीडियो मेरा यहीं तक का था, फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं और आप सभी खुशियाँ एक दूसरे के साथ बांटें और दिवाली खुशियों के साथ मनाएं। हैप्पी दिवाली।